कहते हैं ना, बिना सोच विचार के कोई काम नहीं करना चाहिए था। कनाडा को अब बहुत बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ तक कि उनके अपने रिपोर्टर कह रहे हैं कि तुमने ये क्या किया है, तुम्हें कुछ पता भी है। जानेंगे जवाब में क्या कहा कनाडा के पीएम ने और कैसे सुर बदल रहे हैं। तो वहीं भारत ने और भी कड़े एक्शन लेने शुरू कर दिए। क्या भारतीय कंपनियां कनाडा छोड़ रही हैं और क्या कनाडा की सेना अब भारत में आएंगी? क्या कुछ चल रहा है कनाडा और भारत के बीच में और कैसे 30 बिलियन डॉलर कनाडा का यहाँ पर फंसा है तो शेयर बाजार में गिरावट देखने को मिल रही है। और इन सब के बीच में पड़ोसी पाकिस्तान ये कह रहा है कि ये सब कुछ इजराइल की वजह से हो रहा है। जानेंगे geopolitics में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। आपको बता दें, कनाडा और भारत के रिश्ते अभी काफी लंबे समय तक ठंडे बस्ते में जाने वाले हैं, क्योंकि इसके चरण उठ गए हैं। वीजा का जो केस हुआ, भारत ने वीजा बंद कर दिया। एक तो पश्चिमी दुनिया ने कभी नहीं सोचा होगा कि भारत इस तरीके का एक्शन लेगा, क्योंकि ये लोग सोचते हैं हमें क्या काम है भारत से, भारत के लोग ही हमारे यहाँ आते रहते हैं। लेकिन भारत ने वीजा रोक दिया। ये एक बहुत बड़ा झटका है और भारत ने समझा दिया कि अभी बहुत कुछ बाकी है, तुमने जो किया है उसका असर तुम्हें अब दिखना शुरू होगा। एक तो वीजा, उसके बाद भारत ने नई दिल्ली में जो कनाडा की एम्बेसी है उसको कहा है कि आप अपने स्टाफ कम कीजिए। हिंदुस्तान टाइम्स की ये रिपोर्ट देख सकते हैं आप। कहा आपके लोग हमारे यहाँ हमारे आंतरिक मामलों में बहुत ज्यादा दखल देते हैं, आप अपना स्टाफ यहाँ पर कम कीजिए। अब ये हो गया कि आप यहाँ पर बोल रहे हो कि बाकी मेंबर भी यहाँ से निकलो। अब इसका मतलब ये हो गया कि कनाडा की तरफ से भी कुछ ऐसा ही होगा। कनाडा की तरफ से जो हो उसके लिए भारत तैयार दिख रहा है। इन सब के बीच में कनाडा के पीएम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाते हैं और जहां एक रिपोर्टर सवाल करती है। पहले आप सुनिए कि रिपोर्टर क्या पूछती है। रिपोर्टर ने यहाँ पूछा, आप जानते हो आप क्या कर रहे हो? आपके सहयोगी आपके साथ खड़े नहीं हैं, वो चुपचाप हैं, इस मुद्दे पर कुछ नहीं बोल रहे हैं। भारत एक महत्वपूर्ण देश है और भारत की ताकत बढ़ रही है। ऐसे में आप जो इल्जाम लगा रहे हो, इस इल्जाम के लिए आपको सबूत देने पड़ जाएंगे और अगर आप सबूत नहीं दे पाए तो ये जो आपका खेल है, ये पूरा खेल एक अलग मोड़ ले लेगा। अब जस्टिन ट्रूडो ने क्या जवाब दिया वो भी सुनिए। मैं चाहती हूँ आप ये वीडियो देखें।
There is no question that India is a country of growing importance and a country that we need to continue to work with, not just in the region, but around the world. And we're not looking to provoke or cause problems. But we are unequivocal around the importance of the rule of law and unequivocal about the importance of protecting Canadians and standing up for our values. That's why we call upon the government of India to work with us to establish processes to discover and to uncover the truth of the matter and to allow justice and accountability to be served. Okay. Il n'y a aucun doute que l'Inde est un pays important et d'une importance croissante dans le monde. Et nous ne cherchons pas à provoquer ou à causer des différends. Mais nous allons
इसमें जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि देखो, हम समझते हैं कि भारत महत्वपूर्ण है और हम भारत से सहयोग की बात कर रहे हैं। इन्होंने सबूत देने से मना कर दिया। इन्होंने कहा हम भारत से सिर्फ सहयोग चाह रहे हैं कि भारत इस मामले में हमारा सहयोग करे, हम भारत के साथ मिलकर इस पर जांच आगे को बढ़ाएं। अब ये चीज एक नर्म तेवर है, लेकिन सवाल ये उठता है कि आपने अपनी संसद में खड़ा होकर न सिर्फ भारत के ऊपर आरोप लगाया बल्कि भारत के राजनयिक को निकाल भी दिया। और आरोप तो ये भी लगता है कि राजनयिक के कुछ नियम होते हैं, उनके नाम उजागर नहीं किए जाते हैं, लेकिन इन्होंने नाम भी उजागर कर दिया, जो खतरा वाली बात है। अगर आप सिर्फ हमारा सहयोग चाहते इस जांच की दिशा में तो आप इतना ज्यादा आगे नहीं बढ़ते। खैर, अभी भले नरम सुर हो, लेकिन अब इसका असर कैसे कैसे हो रहा है वो देखिए। स्क्रीन पर आपको आनंद महिंद्रा की एक रिपोर्ट दिख रही है। इस एबीपी न्यूज में कहा गया है कि जिस तरीके से तनाव है, ऐसे में आनंद महिंद्रा ने अपने स्थानीय कंपनी को ऑपरेशन बंद करने का ऐलान कर दिया है और कहा है कि जी नहीं, अब हम यहाँ पर अपने काम नहीं करेंगे। अब इनके ऐलान का मतलब हो गया एक कंपनी ने छोड़ा। अब ये दूसरा स्क्रीन पर अल जजीरा की रिपोर्ट देखिए। भारत की JSW steel, इसने स्टेक खरीदने में अब देरी करनी शुरू कर दी है। JSW steel की बातचीत चल रही थी कनाडा के टेक ओवर कंपनी से और कहा गया था इनके कुछ स्टेक भारतीय स्टील जाइंट खरीदेगा, लेकिन जब ये कनाडा और भारत के बीच में झंझट शुरू हुआ तो इसे देखते हुए इन्होंने भी अभी स्टेक खरीदने में देरी दिखा दी है। इन्होंने कहा कि अभी हम जल्दबाजी नहीं दिखाएंगे इसे खरीदने में। अब सवाल उठता है भारत और कनाडा के बीच में व्यापार कितना होता है। पहले तो व्यापार बहुत कम होता था, लेकिन 2022 में 9 बिलियन डॉलर का व्यापार हुआ है। कोई खास व्यापार नहीं हुआ है। पहले भी कोई खास नहीं था और पहले तो इससे भी कम था, 4 बिलियन के आसपास था। पिछले साल ही इस बढ़कर 57% बढ़ा था तो 9 बिलियन डॉलर हुआ था, जिसमें आप देखेंगे तो कनाडा ही हमें ज़्यादा बेचता है, हम कम ही कनाडा को बेचते हैं। कनाडा हमें जहां mineral products, paper goods, vegetable products, metal, chemical products, metals, machine ये सब बेचता है, तो हम क्या बेचते हैं? Plastic, food stuff, textile, chemical product, ये सारी चीज़ें हम उसे बेचते हैं। हमारा परसेंटेज उनकी तुलना में फिर भी कम है। व्यापार पर असर तो दिख रहा है। अब एक और बड़ा झटका लगा है। भारतीय इकोनॉमी बहुत तेजी से बढ़ती हुई इकोनॉमी थी और इसे देखकर कनाडा के जो बोर्ड है, Canada pension plan investment board, इसने भारत के 6 शेयरों पर पैसा लगाया। 6 कंपनियों पर ठीक ठाक पैसा लगा है, करीब 30 बिलियन डॉलर के आसपास लगा है। और जैसे ही ये देखा गया कि भारत और कनाडा के बीच में टेंशन रुकने का नाम नहीं ले रहा है बल्कि अब बढ़ ही रहा है, तो ये जो कंपनियां हैं कोटक बैंक, जोमेटो, पेटीएम और भी शेयर हैं, ये इन्वेस्टमेंट गिरने लगे। लोगों ने अपने शेयर बेचने शुरू कर दिए, तो यहाँ पर एक गिरावट भी देखने को मिल रही है। आपको बता दें, ये चीजें बता रही हैं कि मामला बहुत गंभीर होता जा रहा है। इन सब के बीच में पड़ोसी पाकिस्तान भी टपक पड़ा है और उसका क्या कहना है? उसका कहना है ये सब कुछ जो हो रहा है ना इजराइल की वजह से हो रहा है। क्यों? क्योंकि इजराइल की संगत में भारत बिगड़ गया है। इजराइल की मोसाद जिस तरीके से काम करती है वैसे ही भारत की भी एजेंसी काम करने लगी है। हालांकि भारत कहता है तुम्हारी सुनता कौन है, तुम इतना जो बकबक किए जा रहे हो। खैर, अब सवाल उठता है मन में, क्या बहुत ज्यादा गंदे हालात हो जाएंगे? तो आपको बता दें, फिलहाल तो जैसा मैंने कहा एक ठंडे बस्ते में दोनों देशों का रिश्ता जाने वाला है। लेकिन जहां बात आएगी ग्लोबल इशू की, जैसे कि भारत ने एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया है दिल्ली में ही, और यहाँ पर आ रहे हैं 20 देश। और ये क्या है? ये है कि इंडो पैसिफिक को हमें खुला रखना है, सुरक्षित रखना है। अब यहाँ पर अगर कनाडा की मिलिट्री नहीं आती है तो फिर अमेरिका के लिए समस्या होगी, अमेरिका इसकी क्लास लगाना शुरू कर देगा। अब सवाल उठता है, आपके मन में आएगा, अच्छा भारत के लिए कितना महत्वपूर्ण है? तो आपको बता दें, भारत के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण कनाडा नहीं है। न तो हमारा उनके साथ कोई व्यापारिक बहुत बड़ा रिश्ता है और ना ही हमारा उनके साथ कोई मिलिट्री का रिश्ता है। कनाडा में वैसे भी जो गतिविधियां हो रही हैं वो भारत के तरफ की कभी भी नहीं हो रही हैं। ऐसे में भारत के साथ ठंडे रहे या गर्म रहे रिश्ते, उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।